नमस्कार साथियों, मैं डॉक्टर राजेश सर आप सभी का EKLAVYA AGRICULTURE ACADEMY के ऑफिशियल चैनल पर स्वागत करता हूं। आप सभी को लिए मैं एक वीडियो के रूप में ज्वलंत मुद्दे को लेकर के आपके बीच में आ रहा हूं और उस चीज़ को आप लोग काफ़ी देख भी रहे हैं और आवश्यक भी है। उत्तर प्रदेश स्टेट पीसीएस या स्टेट के अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के द्वारा होने वाले किसी भी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए इस चीज़ों को हम आपके बीच में लेके आ रहे हैं। एग्रीकल्चर का ये वो मुद्दा है जो हर जगह कभी-कभी पूछा जाता है। कुछ ऐसे मुद्दे हम आपके बीच में ले आ रहे हैं जिसका संबंध उत्तर प्रदेश से है, वो या तो इतिहास का होगा या भूगोल का होगा, ठीक है। तो आज हम उत्तर प्रदेश के एक मुद्दे से जुड़ रहे हैं हम लोग। वो मुद्दा है उत्तर प्रदेश में कांग्रेस के कौन-कौन से अधिवेशन या कांग्रेस के कौन-कौन से अधिवेशन ऐसे हैं जो उत्तर प्रदेश में हुए हैं, कहाँ हुए हैं और कब हुए हैं, उनकी अध्यक्षता किसने की है। यह सवाल अक्सर यूपी जो उत्तर प्रदेश स्पेशल है या उत्तर प्रदेश विशेषांक है वहां से इस तरह के प्रश्न को उठाया जाता है। इसलिए इस बात को समझिएगा कि यदि यूपी का कोई एग्जाम है और उसमें उत्तर प्रदेश स्पेशल या उत्तर प्रदेश विशेषांक का समावेश किया गया है तो यहाँ से प्रश्न उठाए जाना स्वाभाविक है। तो इसी मुद्दे पर आज हम लोग चर्चा करेंगे और समझने का प्रयास करेंगे कि यूपी में कब कब और कहां कहां कांग्रेस के अधिवेशन हुए हैं, ठीक है, और कौन कौन उसकी अध्यक्षता किए हुए हैं। तो आइए हम लोग उसको जानने का प्रयास करते हैं। हमारी संस्था के द्वारा AGTA का बैच हमारा ऑनलाइन प्रारंभ है। इच्छुक अभ्यर्थी आप हमारे नंबरों पे संपर्क करके आप उसकी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिए लिखा है उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अधिवेशन, ठीक है। तो जो उत्तर प्रदेश में कांग्रेस अधिवेशन है वो कौन-कौन से है और कहां-कहां हुए हैं, तो इसके बारे में आपको जानना आवश्यक है। देखिएगा यहाँ पर लिखा, पहले लिखा है 1888, ठीक है। तो जो 1888 में हुआ है वो कहां पर? प्रयागराज में, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? जॉर्ज यूले ने किया था, ठीक है। आप लोगों से सवाल यह है कि कांग्रेस का स्थापना कब हुआ और इसके स्थापना करने वाले कौन रहे और कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने किया था, इसको आप अपने कमेंट के माध्यम से जरूर बताएंगे। और हमें उम्मीद है हर परीक्षा की तैयारी करने वाला परीक्षार्थी इस तीनों सवाल का जवाब बहुत आसानी से देगा, ठीक है। दूसरा देखिए लिखा है 1892। तो जो 1892 में हुआ वो भी प्रयागराज में हुआ और इसकी अध्यक्षता कौन किए? व्योमेश चंद्र बनर्जी ने किया, ठीक है। तीसरा लिखा है 1910, ये कहाँ हुआ? ये भी प्रयागराज में हुआ और इसकी अध्यक्षता किसने किया? विलियम वर्डर ने। देखिए यहां पर हमने ये लिखा है कि ये तीनों का तीनों कहां पर हुए हैं? प्रयागराज में। तो सवाल यह बनता है कि प्रयागराज में कांग्रेस के कुल कितने अधिवेशन हुए हैं? तो प्रयागराज में कांग्रेस के कुल कितने अधिवेशन हुए हैं आप यहां पर जान सकते हैं, कब कब हुए वो भी जान सकते हैं और उनकी अध्यक्षता किसने किया ये भी जान सकते हैं। अगला है 1899 में। तो 1899 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ? लखनऊ में हुआ और इसकी अध्यक्षता किसने किया? आर सी दत्त या रमेश चंद दत्त ने किया। ठीक है, किसने किया? रमेश चंद दत्त ने किया। दूसरा कब हुआ? 1916 में हुआ। कहां पर? लखनऊ में हुआ और इसकी अध्यक्षता किसने किया? अंबिका चरण मजूमदार ने। और यह कांग्रेस का सबसे बड़ा अधिवेशन था। यहीं पर मुस्लिम लीग और कांग्रेस पुनः एक हुई थी। ठीक है, और सबसे पहले प्रथम बार गांधी जी कांग्रेस के अधिवेशन में यहीं सम्मिलित हुए थे। ठीक है, तो ये बहुत सारे कारणों से ये जो है क्या है, महत्वपूर्ण है, इसलिए लखनऊ अधिवेशन बार बार पूछा जाता है। ठीक है, अगला देखिए लिखा है 1936 में। ठीक है, कहां पर हुआ? लखनऊ में। इसकी अध्यक्षता किसने किया? जवाहरलाल नेहरू ने। तो देखने को यह मिल रहा है कांग्रेस के तीन अधिवेशन प्रयागराज में और कांग्रेस के तीन अधिवेशन लखनऊ में हुए हैं। उसके बाद लिखा है 1905, तो 1905 का कहाँ हुआ? वाराणसी में हुआ और इसकी अध्यक्षता किसने किया था? गोपाल कृष्ण गोखले ने किया था। ठीक है, फिर 1925 में हुआ और जो 1925 में हुआ वो कहां पर हुआ? कानपुर में हुआ और कानपुर के कांग्रेस की अध्यक्षता किसने किया था? श्रीमती सरोजनी नायडू ने किया था। उसके बाद 1946, तो 1946 का जो हुआ वो कहां पर? मेरठ में हुआ और मेरठ में इसकी अध्यक्षता किसने किया था? जेबी कृपलानी ने किया था। ठीक है, उसके बाद जो है यहां पर देखिए हमने इसी से संबंधित एक मुद्दा लिखा है। ठीक है, कि उत्तर प्रदेश में अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह हुआ था कि भारत के किन शहरों में वो अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह का किसने जो है नेतृत्व किया था, तो इतनी बात यहां पर हमने लिखा है। ठीक है, तो जो बरेली में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ उसकी अध्यक्षता किसने किया? खान बहादुर खान ने किया था। ठीक है, किसने किया था? खान बहादुर खान ने किया था। और जो झांसी में हुआ था उसकी किसने किया था अगुवाई? रानी लक्ष्मीबाई ने किया था। और जो इलाहाबाद या प्रयागराज में हुआ था उसका लियाकत अली खान ने किया था। और जो कानपुर में था उसका नाना साहब किए थे। और जो लखनऊ में हुआ था उसका बेगम हजरत महल ने किया था। और यह प्रश्न उत्तर प्रदेश विशेषांक के रूप में आप सभी से पूछा जाएगा, इसलिए इन प्रश्नों को ध्यानपूर्वक रट लीजिएगा, देख लीजिएगा और करने का प्रयास करिएगा। हमारे EKLAVYA AGRICULTURE ACADEMY के द्वारा हमारा यूजी का ऑनलाइन बैच, हमारा पीजी UPCATET BHU JRF का।
ऑफलाइन और ऑनलाइन बैच दोनों प्रारंभ हो चुका है। इच्छुक अभ्यर्थी संपर्क कर सकते हैं। हमारा एफ ओ दो हज़ार तेईस चौबीस का बैच भी ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों बैच में प्रारंभ हो चुका है। तो आप सभी का स्वागत है। संस्था से जुड़ करके अपना जो है भविष्य उज्जवल बनाने के लिए एक बार संस्था को अवसर दीजिए। आज के लिए इतना ही, तब तक के मिलते हैं अगले वीडियो में।